हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर इन टिप्स एंड ट्रिक्स के ज़रिए आपके डेली के काम बहुत ही आसान तरीके से और जल्दी से हो जाते हैं तो क्यों ना इन टिप्स का यूज़ करें। तो बस ऐसे ही कुछ खास टिप्स लेकर के आई हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पे जो मसाले के जो डब्बे होते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं और फिर ऐसे ही हम लोग उसको उठा के रख देते हैं। लेकिन ऐसे ही किसी बॉक्स में या पॉलीथीन में रखते हैं तो इनमें जो मसाला होता है वो निकल के इधर उधर गिरने लगता है। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा आइडिया लेकर के आई हूँ। जब भी आप इस तरह के जो पैकेट होते हैं मसाले के, उनको यूज़ करें, खोलने के बाद इसको ऐसे रखें कि ये बिल्कुल भी ना फैले और बिल्कुल आसान तरीके से एक जगह पे रहें। तो आपको क्या करना है, इस तरह की जो छोटी रबड़ बैंड होती है, उन्हीं को हमें लेना है। लेने के बाद आपको क्या करना है, जो भी पैकेट हम लोग के खुले हुए हैं, इस तरह से उनको बंद कर देंगे, अच्छे से सील कर देंगे। देखिए, रबड़ बैंड बहुत ही ईजी तरीका है, जिससे हम लोग बहुत ही आसान तरीके से इसको लगा भी सकते हैं और जब भी यूज़ करना होगा तो मसाले के जो पैकेट होंगे, उससे आराम से हटा भी सकेंगे। तो यहाँ देखिए, जितने भी मेरे यहाँ पे डब्बे खुले हुए थे, मैंने सभी में रबड़ बैंड अच्छे से लगा दिया है। इससे क्या होगा, आप इन जितने भी जो पैकेट हैं मसाले के, आप इनको किसी पॉलीथीन में रखें या किसी बॉक्स में रखें तो ये मसाले अगर गिरते भी हैं पैकेट तो बिल्कुल भी इनके जो मसाले हैं वो बाहर नहीं निकलेंगे, क्योंकि इनको हम लोगों ने रबड़ बैंड से बहुत ही अच्छे से फिक्स कर दिया है। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, आप अपने किचन में इस तरह के छोटे छोटे हैक यूज़ करके अपने डेली काम बहुत ही आसान तरीके से कर पाएँ। तो आप प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर गाजर को लेकर के है। गाजर को छीलने के बहुत से तरीके मैंने आप लोगों को बताए हैं, जैसे चाकू से, पिलर से, किसी से भी आप इसको काटती हैं। लेकिन आप मैं एक तरीका और बताऊँगी जिससे बहुत ही आसान तरीके से हम लोग जो गाजर है कुछ ही मिनटों में अच्छे से छील पाएँगे। तो यहाँ देखिए आपको क्या करना है, जो घर में हम लोग चम्मच खाने में यूज़ करते हैं, बस उसी का यूज़ हमें इस तरह से गाजर में करना है। आप हल्के हल्के हाथों से जैसे ही प्रेस करेंगी, हल्के हल्के हाथों से जब गाजर के छिलके को निकालेंगी तो बहुत ही आसान तरीके से निकल जाते हैं। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगे। या चाकू वगैरह से काटते हैं तो इससे क्या होता है, ज़्यादा मोटे छिलके निकल जाए, लेकिन चाकू की हेल्प से जब आप गाजर को पील करेंगी तो ये बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा, बिल्कुल भी गाजर में किसी प्रकार का कोई भी छिलका नहीं होगा। तो ये बहुत ही यूनिक और यूजफुल आइडिया है, जब आप ट्राई करेंगी तो मिनटों में आपके काम बहुत जल्दी हो जाएँगे, ढेर सारी गाजर भी आप आराम से अच्छे से छील सकेंगी। यहाँ तो ये छोटे बच्चों को आप इस तरह से दे दीजिए चम्मच, वो खेल खेल में इन सारी गाजरों को बहुत ही अच्छे से छील देंगे। तो ये देखिए बहुत ही यूजफुल आइडिया है, ट्राई करिएगा, इससे आपका समय की बचत बहुत ज्यादा होगी। मेरी अगली टिप यहाँ पर किचन में जो हम लोग नमक यूज़ करते हैं खाने के लिए, उसी को लेकर के है।
हम लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, नमक में प्लास्टिक का चम्मच ही यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ क्या ले लिया करती हैं कि नमक में जो स्टील के चम्मच होते हैं उसको डाल देती हैं। नमक में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर आता है, जिसकी वजह से अगर हम लोग स्टील का चम्मच यूज़ करते हैं तो वो चम्मच चम्मच में जंक आ जाता है तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। तो आपको बहुत ही अच्छा तरीका बताती हूँ कि क्या करना है। आप जब भी अपने किचन में नमक का यूज़ करें तो उसमें चावल तो डालें। अगर आपको चावल डालना हो तो डालें, लेकिन आप सिर्फ़ दो टूथपिक डाल दीजिए, इससे क्या होगा, नमक में जो भी मॉइस्चर होगा, जो हम लोगों ने टूथपिक डाला है वो पूरी तरह से सोख लेगा। इससे नमक हम लोगों का बिल्कुल फ्रेश नहीं रहे, फ्रेश रहेगा और बिल्कुल भी सीला नहीं रहेगा। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा आइडिया है, सिर्फ़ दो दो टूथपिक डालने से ही हम लोग के जो नमक का मॉइस्चर है वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और ये नमक बिल्कुल सेफ़ रहेगा। तो आप लोग इस टिप को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पे जो पाटा बेलन होता है उसको लेकर के है। जब भी हम लोग रोटियाँ बेलते हैं तो पाटे में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब आ जाती है कि रोटी रोटी बेलते वक्त पाटा हम लोग का आगे खिसक जाता है, उसको बार बार हम लोग अपनी जगह पे रखते हैं। बार बार इसी कारण से क्या होता है, हम लोग के काम भी बहुत देरी से होते हैं। तो आपके लिए ऐसा आइडिया लेकर के आई हूँ जिससे आपका पाटा अपनी जगह पे फिक्स रहेगा, आप लोग बहुत ही आराम से रोटियों को बेल पाएँगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे पाटों को पलट लिया है। इसके पीछे जो छोटे छोटे गुटके लगे हुए थे, किसी में तीन किसी में चार, तो आपको क्या करना है, ये जो छोटे छोटे गुटके रखे हैं तो यहाँ पे मैंने लिए है रबड़ बैंड। आपको छोटी रबड़ बैंड का यूज करना है। तो पहले आप अच्छे से देख लीजिएगा कि छोटी रबड़ बैंड इन गुटकों में अच्छे से आ रही है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आपको अच्छे से लगाना है। अगर आप ऐसे रबड़ बैंड लगाएँगे तो बार बार वो निकल जाएगी। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा फेविक्विक लेना है या फेविकॉल, जो भी आपके घर में हो आप उसका यूज कर सकें। तो यहाँ देखिए मैंने रबड़ बैंड हटा दी है, अच्छे से मैंने सभी जगह फेविकॉल लगा दिया है। देखिए फेविकॉल लगाने के बाद जो यहाँ पर रबड़ बैंड हम लोग ने लेकर के रखी है उसको इसी में अच्छे से चिपका देंगे। इससे क्या होगा, रबड़ बैंड हम लोग के पाटे में अच्छे से फिक्स हो जाएगी, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं गिरेगी। तो यहाँ पे आपको तीनों रबड़ बैंड अच्छे से फिक्स कर देना है। रोज रोज की जो झंझट होती है, जो प्रॉब्लम होती है कि पाटा इधर खिसकता है, रोटी बेलने में देर भी होती है, लेकिन इस ट्रिप का जब यूज करेंगी तो बहुत ही आसान तरीके से आपके सारे काम हो जाएँगे। तो यहाँ देखिए मैंने लगा दिया है। तो आप पहले थोड़ी देर इसको सूख जाने दीजिएगा। यहाँ पे मैं आपको तुरंत करके दिखाती हूँ। देखिए रबड़ बैंड लगाते ही, जब भी रबड़ लगाते ही तो पाटा बिल्कुल भी आगे नहीं खिसकेगा। चलिए आपको बेल के दिखाती हूँ। जब भी आप कुछ बेले, रोटी बेले या कुछ भी पराठे बेले तो बहुत ही अच्छे से पाटा हम लोगों के एक जगह फिक्स रहेगा। चलिए यहाँ पे देखिए मैं और तेज तेज बेलन चलाऊँगी, जो पाटा है बिल्कुल भी आगे नहीं खिसकेगा, बिल्कुल अपनी जगह पे फिक्स रहेगा। तो ये देखिए बहुत ही यूजफुल आइडिया है, इस टिप को आप जरूर ट्राई करके देखिएगा। ये बहुत ही यूनिक है और बहुत ही यूजफुल। आपको मेरी टिप पसंद आए तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर रोटियों को लेकर के है। जैसे कभी कभी होता है ना, इस तरह की जो बासी रोटी है बच जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, इसको ऐसे ही बाहर डाल देते हैं, कोई जानवर के लिए गाय को खिला देते हैं। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज करना है, जब भी आपके पास रोटी बच जाए तो आप क्या करें, ये जो रोटी की ऊपर की जो परत होती है आपको थोड़ी सी निकालना है। यहाँ पे पूरी रोटी का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ़ हम लोग को थोड़ी सी ही रोटी का यूज़ करना है। तो यहाँ देखिए मैंने रोटी को यहाँ पे निकाल लिया है। अब चलिए आपको बताती हूँ कि क्या करना है। ये जो मिक्सर जार है, आपने देखा है अच्छे से हम लोग यूज़ कर लेते हैं, लेकिन अच्छे से इसकी सफ़ाई नहीं कर पाते हैं। इसकी क्लीनिंग के लिए बहुत ही अच्छा आइडिया है रोटी। आप लोग सोच रहे होंगे या तो मैं ऐसे ही डिश वॉश या सर्फ डाल के इसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं, लेकिन नहीं, रोटी आप डालेंगे तो जो रोटी होता है बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग का काम भी करता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी रोटी के जो ऊपर की परत है वो ले ली है, बाकी रोटी मैंने हटा दी है। तो जहाँ यहाँ पर ज़्यादा रोटी का यूज़ नहीं करना है, अब बस आपको थोड़ा सा कोई भी डिटर्जेंट डालना है, आपका भी जो भी मन पसंद हो। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डिटर्जेंट डाल दिया है, उसके बाद आपको एक चीज़ और ऐड करनी है। देखिए डिटर्जेंट और रोटी बहुत ही अच्छे से क्लीन करेगा। खाली अगर हम लोग सर्फ या डिटर्जेंट का यूज़ करेंगे तो वो अच्छा नहीं होगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा न्यूज़पेपर डाल देंगे। तो ये तीनों चीज़ें बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग करेंगी। जो न्यूज़पेपर हम लोग ने डाला है, वो जो बैड स्मेल आती है हम लोग के जार से, वो भी पूरी तरह से रिमूव हो जाएगी। यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। अब आपको क्या करना है, यहाँ को अच्छे से मिक्सी में चला देना है। तो यहाँ देखिए आपको क्या करना है बार बार मिक्सी दो या तीन बार चलाना है ताकि अच्छे से इसकी क्लीनिंग हो सके। तो यहाँ देखिए मैंने दो बार चलाया है हल्का सा, बस आपको हल्का सा चलाना है, ये नहीं कि आपको देर तक चलाना है। तो यहाँ पे मैंने देखिए बार बार धीमा करके मिक्सी को थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से चला लिया है। देखिए इस तरह से पेस्ट बन जाता है। उसके बाद चलिए आपको धुल के दिखाती हूँ। तो देखिए पहले जार कैसा था, जहाँ पे बीच में थोड़ी बहुत मसाले वगैरह या दाल वाल हम लोग पीसने फंस जाता है और जो बैड स्मेल आने लगती थी हम लोग के जार से, वो बिल्कुल भी नहीं आएगी। बहुत ही अच्छे से रोटी और पेपर और जो हम लोग ने यहाँ पे सर्फ डाला है, तीनों चीजों ने बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग करी है। खाली सर्फ आप डालेंगे तो क्या होता है, सर्फ हो सकता है अच्छे से ना छूटे और बाद में हम लोग किसी मसाले में पीसें तो हम लोग को इसमें सर्फ की महक बिल्कुल भी ना आए, इसलिए मैंने यहाँ पे रोटी ऐड करी थी। तो आप लोग एक बार इस ट्रिक का ट्राई करके जरूर देखिएगा, बहुत ही यूजफुल आइडिया है। यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करूंगी। कल आपसे एक नई वीडियो में फिर से आकर के मिलूंगी। आपको मेरी कोई भी टिप पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो लाती रहूंगी। Okay bye.